तो दोस्तों, अगर आप बिग बॉस का OTT season two देख रहे हो तो इस बार आप देख रहे होगे कि यूट्यूबर्स ने तो मतलब धमाल मचा रखी है। और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको चार ऐसी Scripts के बारे में बताने वाला हूँ जो बिग बॉस makers ने ट्राई तो बहुत करी, लेकिन बहुत बुरी तरह से फेल हुए। तो क्या है वो चार Scripts, उनके बारे में जान लेते हो। और अगर आप एग्री करते हो ना तो ये वीडियो ज़रूर शेयर करना बिग बॉस fans के साथ। तो जो पहली स्क्रिप्ट Jiya और Abhishek की लव स्टोरी, जी हाँ दोस्तों, पूरी कोशिश करी बिग बॉस makers ने भी और जो Jiya की शायद पीआर टीम होती है उन्होंने भी कि वो Abhiya को बहुत ज़्यादा ट्रेंड करवाएं सोशल मीडिया पर, लेकिन दोस्तों वो बुरी तरह से फेल हुए क्योंकि Abhishek ने इसको पूरा नहीं होने दिया। और यहाँ पर ये script Bigg Boss makers भी चाहते थे कि हो, और हमेशा बिग बॉस makers यही ट्राई कर रहे थे कि उन दोनों को पास लाया जाए। टास्क में आप देख लो या फिर किसी भी जो भी इवेंट्स हो रहे थे घर के अंदर, उन सब में वो दोनों को पास लाने की ट्राई कर रहे थे, लेकिन बुरी तरह फेल हुए। सेकंड नंबर पर दोस्तों Abhishek versus Elvish fight, बहुत ज़्यादा कोशिश कर ली कि घर में Abhishek और Elvish दोनों का झगड़ा हो ताकि बहुत ज़्यादा टीआरपी मिले, क्योंकि यही दोनों सबसे ज़्यादा पॉपुलर कंटेस्टेंट है। और एक बार Krishna Abhishek ने भी ट्राई करी थी कि वो Abhishek के बारे में कुछ बुरा बोल के कि भाई तुम तो अपने दोस्तों को डस लेते हो, इस तरह का कुछ था। और बाद में सलमान खान ने भी यही चीज़ ट्राई करी थी कि Abhishek तुम बहुत चालू बनते हो, अपने जो नज़दीक वाले होते हैं, दोस्त होते हैं, उनको तुम डस लेते हो, मतलब इस तरह का कुछ बोला था। तो यह यस, मतलब basically Abhishek versus Elvish Yadav करवाने का पूरा पूरा ट्राई किया, लेकिन इसमें भी बुरी तरह से फेल हुए। तीसरे नंबर पर दोस्तों portraying Elvish as villain. तो आपने देखा होगा कि Elvish ने जब आते ही धमाल किया था ना, मतलब कि अविनाश से लड़ाई करी थी, तो बिग बॉस makers ने सोचा था कि पूरे सीज़न में ही इसको ज़्यादा से ज़्यादा बड़े से बड़ा विलन दिखाएंगे। लेकिन दोस्तों पहले जो Dictator Task दिया उसमें भी Elvish ने कुछ ज़्यादा नहीं किया, मतलब कि उसने अपनी बुरी साइड नहीं दिखाई। और उसके बाद तो दोस्तों आपने देखा होगा स्टार्टिंग में ही आके हल्ला मचाया था, लेकिन उसके बाद से फिर Elvish धीरे धीरे मतलब उसने अपना बिहेवियर बहुत ज़्यादा चेंज कर लिया और जो विलन दिखाना चाहते थे बिग बॉस वाले उसमें बुरी तरह से फेल हुए। और बाद में ये जो पूजा भट्ट ने टास्क किया था, विलन Elvish को बनाया था, उसमें भी वो एक्टिंग तो विलन वाली कर गया, लेकिन उसको विलन ठहरा नहीं पाए। दोस्तों जो चौथे नंबर पर है Elvish versus Aashika की फाइट करवाने की, तो Elvish के साथ Aashika को इसलिए लाए थे क्योंकि इन दोनों का पहले पंगा हो चुका था और उनको लग रहा था कि घर में जाकर भी पंगा ही करेंगे, लेकिन बाद में वो अच्छे दोस्त साबित हुए और घर में जाते ही उन्होंने अपनी जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो दूर कर ली थी। तो यस गाइस, ये चार ऐसी स्क्रिप्ट हैं जिसमें बिग बॉस makers बुरी तरह से फेल हुए। अगर आप एग्री करते हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताइएगा कि आप इसके बारे में क्या सोचते हो।